नमस्कार, Capital TV का खास शो यूपी का दंगल देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। चुनाव से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने यूपी को बड़ी सौगात दी है। Narendra Modi ने कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन कर दिया है। ये Uttar Pradesh का तीसरा और सबसे लंबे रनवे वाला एयरपोर्ट होगा। कुशीनगर पहुंचकर मोदी ने जमकर योगी आदित्यनाथ की तारीफ की, साथ ही विपक्षियों पर हमला बोला। तो उधर Akhilesh yadav को मिर्ची लग गई। Akhilesh yadav ने ट्वीट कर कहा कि शिलान्यास की एक ईंट तक भी इन्होंने नहीं लगाई, तब भी सपा के कामों का उद्घाटन करने आ गए भाजपाई। Narendra Modi के यूपी के इस दौरे और इस बड़ी सौगात पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आज प्रधानमंत्री Narendra Modi ने चुनाव से पहले बहुत बड़ा दाव खेल दिया है सर।
देखिए, ये जो कुशीनगर में जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया गया है, ये सिर्फ Uttar Pradesh ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के लिए एक इम्पॉर्टेंट डेस्टिनेशन है। दुनिया भर से लोग यहाँ पे बौद्ध सर्किट का भ्रमण करते हैं, आते हैं। बनारस में सारनाथ आते हैं, गया जाते हैं। कुशीनगर एक बहुत अहम स्थल है और यहाँ पे इसकी शुरुआत करके इसको कह सकते हैं कि एरिया पूरे जो, जो इलाका है उसके डेवलपमेंट में ये एक मील का पत्थर साबित होगा, क्योंकि दुनिया भर से लोग आएंगे, पर्यटन बढ़ेगा। और एक छोटे से जगह कुशीनगर को लेकर के हिंदुस्तान में इतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन आपने अचानक से एक एयरपोर्ट बना करके एक यूपी के शहर को ग्लोबल मैप के ऊपर आपने स्थापित कर दिया। सिर्फ इंटरनेशनल एयरपोर्ट ही नहीं है ये, 26 नवंबर से दिल्ली के लिए भी फ्लाइट्स आएंगी सप्ताह में 4 दिन, तो एक नया एक स्कोप भी खुल रहा है लोगों का। कुशीनगर लखनऊ से काफ़ी दूर है, तो लोगों को पहले लखनऊ आकर के फिर कुशीनगर जाते थे, तो अब डायरेक्टली और उसके आसपास के दो सौ ढाई सौ किलोमीटर के इलाके में आपको एक बढ़िया एक जगह आपको एयर सेवा जो है शुरू मिल जाएगी। लेकिन सिर्फ यही तो पर्पस नहीं है, चुनाव का समय है, इसलिए प्रधानमंत्री मोदी ने मौका को छोड़ा नहीं और बिल्कुल मौके के ऊपर ही चौका लगाया उन्होंने। लगे वो योगी आदित्यनाथ की तारीफ करने, बोलने लग गए भाई माफिया लोग माफी मांग रहे हैं, तो ये चूंकि चुनाव का वक्त है, काम तो सरकार वैसे भी हर जगह इस तरह की चीज़ों को बढ़ावा दे रही है, लेकिन चुनाव का वक्त है तो उसको चुनाव के हिसाब से ही देखा जाना ज़रूरी है। अब इस तरीके से प्रधानमंत्री, हम लोग लगातार इस चीज़ को डिस्कस करते आ रहे थे कि प्रधानमंत्री चुनाव से पहले तक 30 से ज़्यादा रैली करने वाले हैं। 30 से ज़्यादा रैली का मतलब ये हो गया कि आप कभी आप उनको अयोध्या में देख लेते हैं, बनारस में देख लेते हैं, कुशीनगर में आपने देख लिया, तो अलग-अलग जगहों पे इस तरह के जो प्रकल्प हैं उसके उद्घाटन, कुछ घोषणाएं, तो इसका इम्पैक्ट चुनाव के ऊपर ज़रूर पड़ेगा। एक वो ये समझिए कि लोगों के दिमाग में इस तरह की खबरें जब आती हैं तो ऐसा एक सबकॉन्शियस में एक फीड चला जाता है कि सरकार काम करने वाली सरकार है।
जी।
ये काम करने वाली सरकार है, सिर्फ भाषण नहीं होता, वो काम भी होता है। तो ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं, और इसलिए आपने सही कहा, मिर्ची लगना लाजमी है।
लाजमी है। जी।
Akhilesh yadav का भी योगदान है वहाँ पे एयरपोर्ट बनवाने में, ज़मीन तो उन्होंने मुहैया कराया, लेकिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनेगा नहीं बनेगा इसका क्लियरेंस जो है वो राज्य सरकार के पास नहीं होता, वो केंद्र सरकार के पास होता है। इसलिए इसकी घोषणा ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किया, जो एविएशन मिनिस्टर हैं। तो ये राजनीतिक दांवपेच ठीक है, और जब तक इस तरह की राजनीति होगी, जैसे Akhilesh yadav ने भी बहुत सारा काम किया, ऐसा नहीं कि Akhilesh yadav ने अपने ज़माने में कोई डेवलपमेंट का काम नहीं किया। तो अगर फोकस इस तरह का जो पॉलिटिकल, जिसको कह सकते हैं कि वाद विवाद हो कि हमने किया, हमारे कामों के ऊपर ये रिबन काटने आ गए,
कह रहे हैं पायलट लेके आ जाने से रनवे आपका नहीं हो जाएगा।
हाँ, तो ये ठीक है, ये ठीक है, ये ये इस तरह की चीज़ें किसी भी राज्य में होती है। अगर वहाँ के चार पांच दल जो सरकार बनाने में होते हैं और उनमें आपस में विकास के नाम पे कंपटीशन होता है, तो जनता जो है वो उसको समझना चाहिए कि राजनीति जो है सही दिशा में चल रही है। दिक्कत तब आती है जब जाति, धर्म, इधर उधर उस तरह की चीज़ों को लेकर के जब राजनीति होती है तो उससे नुकसान होता है। ये राजनीति फ़ायदा कराने वाली राजनीति है, और जो भी हो, हर सरकार आती है कुछ ना कुछ करती है। ऐसा नहीं है कि कि कोई सरकार पाँच साल रहे कोई काम ना करे। भाई अगले साल नहीं तो ये आगरा और लखनऊ के जो सुपर एक्सप्रेस में जो है वो तो उन्होंने किया है, तो जो जिसने जो काम किया है उसका उसको एक्नॉलेज करना चाहिए।
लेकिन काम का बस अनाउंसमेंट कर देना और उसको तेजी गति से आगे बढ़ा देना, इसमें भी तो अंतर है सर।
इसमें देखिए आसमान ज़मीन का फ़र्क है, इसमें बहुत ही आसमान ज़मीन का फ़र्क है। जिस हिसाब से मोदी सरकार, योगी सरकार ने योजनाओं को ज़मीन में लागू किया, उसमें जो सबसे जो बाकी सरकारों में और इनकी सरकारों में जो सबसे बड़ा फ़र्क है वो फ़र्क ये है कि इन्होंने भ्रष्टाचार के एलिमेंट को ख़त्म किया।
अगर किसी को सब्सिडी देनी है, किसी को मदद पहुंचाना है, किसी को पेंशन देना है, वो सीधे पैसा जो है वो अकाउंट में आता है। तो बिचौलिए, ये जो मुखिया, ये सरपंच, ये बीडीओ, ये सीओ, ये सब जो घूसखोरी करते थे, उसकी जो पूरी संभावना जो है वो खत्म हो गई। पहले मनरेगा में कितना भ्रष्टाचार होता था, कहने के लिए भाई इतने पैसे गरीबों में दिए जा रहे हैं, इतने लोगों को इतना रोजगार दिया गया, मालूम चल रहा है कि रजिस्टर पे सारा कुछ हो रहा है, सब खा जा रहे हैं। लेकिन अब वो स्थिति नहीं है। अब इसलिए घर भी बनाना होता है तो मुखिया के पास पैसे नहीं जाते,
जी।
टॉयलेट भी बनाना होता है तो कोई बीडीओ के पास जाकर के उसमें आरती नहीं उतारनी पड़ती, घूस नहीं देना होता, पैसा सीधे बैंक अकाउंट में आता है। तो ये एक फंक्शनिंग जो भारतीय जनता पार्टी ने पिछले पाँच सात सालों में जो क्रिएट इन लोगों ने किया है वो काबिल तारीफ है, क्योंकि भ्रष्टाचार इससे खत्म हो गया। दूसरा, जो बाकी की सरकारों और इन सरकारों में, बीजेपी की सरकारों में, सरकार में जो डिफरेंस है वो ये है टाइमिंग। ये लोग टाइम फिक्स करते हैं और टारगेट को पूरा करने की कोशिश करते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम वो टारगेट पूरा हो जाता।
जी।
पहले हम लोग स्कूल में भी जब आप पढ़ते होंगे कि भाई हिंदुस्तान में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, तो यही पढ़ाया जाता था कि योजनाएं तो बहुत बनती हैं, लेकिन उसे अमली जामा पहनाने में सरकार जो है वो फेल हो जाती है। प्लान्स तो बहुत बनते हैं, पैसे भी बहुत खर्च हो जाते हैं, लेकिन ज़मीन पे कुछ उतरता नहीं है। हाईवेज की घोषणा हो जाती थी लेकिन हाईवेज बनते नहीं थे। आप याद कीजिए, मैं तो अपने शहर के बारे में बता सकता हूँ, मुंगेर में, मैं मुंगेर का हूँ मैं, बिहार में एक ब्रिज बनना था गंगा के ऊपर से, वो बीस साल से, वो पच्चीस साल से वो चल ही रहा है, धीरे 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 धीरे। सरकार बदली, देखिए फटाक से वहां पे काम हुआ। तो ये इस तरीके से जो टाइम बाउंड परफॉर्मेंस और भ्रष्टाचार का बिल्कुल ही खात्मा, ये दो चीज़ें हैं जो जनता के दिमाग में है कि ये लोग काम भी करते हैं, काम वैसे हर सरकार करती है, ऐसा नहीं कि काम नहीं होता, अदरवाइज तो हम लोग बिल्कुल ही अभी पाकिस्तान वाली स्थिति में होते।
जी।
हर सरकार काम करती है, लेकिन ये जो दो डिफरेंस मैंने बताया, ये इन लोगों का प्लस पॉइंट।
बिल्कुल, इम्प्लीमेंट बहुत ज़रूरी है, जिसकी तारीफ हमेशा प्रधानमंत्री योगी को लेकर करते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो भी चीज़ों की घोषणाएं की जाती है उसे पूरा किया जाता है। और आज एक बार फिर से मोदी जी योगी की तारीफ करते नजर आए।
देखिए, ये तो बिना किसी डाउट के इसमें दो एलिमेंट, जिस तरह की तारीफ हुई है इसका मायने क्या है, और दूसरा जो वो तारीफ कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं।
जी। हम्म।
जितनी भी योजनाएं केंद्र सरकार की है और प्रधानमंत्री जिसमें इंटरेस्ट लेते हैं, योगी जी ने बिल्कुल इस चीज को इंश्योर किया है उनके दफ्तर से, उनके अपने मॉनिटरिंग में, कि वो प्रधानमंत्री मोदी की जो योजनाएं हैं उसमें कोई भी गड़बड़ ना हो और वो डेडलाइन को मिस ना करे, और उसके लिए वो आसमान जमीन एक कर देते हैं।
जी।
और इसलिए प्रधानमंत्री सबसे, अगर इस देश के अंदर में जितने भी भारतीय जनता पार्टी के जो मुख्यमंत्री हैं कई राज्यों में हैं, अगर कोई फेवरेट सबसे बड़ा है प्रधानमंत्री मोदी का तो योगी जी हैं। वो इसलिए क्योंकि पीएमओ से प्लान बनता है, प्रधानमंत्री मोदी ने घोषणा कर दी भाई ये करना है, अब आप देखिए वो इम्प्लीमेंटेशन जो है सबसे बेहतर होता है। कोरोना काल में भी, कोरोना काल में भी आप समझ लीजिए कि कितना बड़ा राज्य, कितना बड़ा पॉपुलेशन, और जिस हिसाब से जो भी आदेश वहां से मिलता था वो अक्षरशः जिसको लागू करना कहते हैं वो बिल्कुल उसी हिसाब से लागू होता था। तो ये इसलिए तारीफ जो है वो लाजमी है, बनता है।
बिल्कुल।
दूसरी बात, जो प्रधानमंत्री मोदी इस तरीके से जो तारीफ करते हैं, ये अपने आप में उन तमाम लोगों के लिए वो संकेत भी है कि योगी ही इस चुनाव का कमांडर इन चीफ है।
जी।
जो लोग बीच में बबल की तरह खबरें प्लांट कर रहे थे कि भाई योगी जी को हटाया जाएगा, योगी जी नहीं है, चुनाव के बाद even deputy chief minister Maurya ने कई जगह पे इस तरह की बातें कर दी कि चुनाव के बाद तय होगा, तो वो उन लोगों के लिए, मौर्य और उनके समर्थक जैसे लोग हैं, उन लोगों को रिबटल है। और प्रधानमंत्री मोदी इस तरह की बातें जब करते हैं, इनके अंदर इसको कहते हैं कि सांप सूंघ जाना, कि भाई ये तो जब प्रधानमंत्री ही कह रहे हैं कि यही हमारा बॉस है, तो अब उनके खिलाफ कौन जाएगा। और इसलिए चाहे वो टिकट बंटवारा हो, चाहे वो कैंपेन स्ट्रेटजी हो, कैंपेन का प्लान हो, इन सब में जो सबसे प्रमुख व्यक्ति उत्तर प्रदेश में कोई है वो योगी आदित्यनाथ।
और जब जब प्रधानमंत्री योगी जी को कर्म योगी कहते हैं तो विपक्षियों में बहुत ज़्यादा बौखलाहट देखने को मिल रही है आजकल।
मैं तो देख रहा था कि किस किस जैसे आप प्रधानमंत्री मोदी भाषण दे रहे थे तो जिस हिसाब से योगी जी ताली बजा रहे थे स्टेज के ऊपर, ऐसे लग रहा है कि वो दर्शक दीर्घा में बैठे हुए कोई बच्चा हो।
जी। जी।
क्योंकि देखिए, राजनीतिक तौर पे कोई आदमी किसी की तारीफ करता है वो भी समझ में आता है, कोई बहुत दिल से किसी की तारीफ करता है वो भी दिख जाता है, और उस तारीफ को कैसे आदमी रिसीव कर रहा है क्योंकि ये लोग, चाहे वो मोदी जी हों चाहे योगी जी हों, इन लोगों का जो बाहरी परसोना है कि बाहर से कोई आदमी देखे तो ये कह देगा कि भाई बड़े कड़क लोग हैं ये लोग, और दिल से, चूंकि मैं इन लोगों को जानता हूं अच्छी तरीके से, दिल से ये लोग बहुत ही सॉफ्ट हैं। तो मैं वो दर्श, वो दृश्य देख करके मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा है। प्रधानमंत्री एकदम बिल्कुल दिल से तारीफ भी कर रहे थे और बच्चों की भांति हाथ ऊपर कर करके वो ताली बजा रहे थे, जैसे उनको जो है बिल्कुल
कोई एक बॉस एक बच्चे की तारीफ कर रहा है तो मोटिवेशन भी मिलता है।
यस, ये, ये बात, ये बात एकदम आप ये समझ लीजिए कि प्रधानमंत्री के यहाँ से कोई भी चीज़ मूव होती है, कोई भी योजना, कोई भी घोषणा, कोई भी, कोई भी प्लान, प्रधानमंत्री को कुछ कहने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। योगी जी आगे बढ़ चढ़कर, और इसे देखिए कि प्रधानमंत्री मोदी की जितनी भी योजनाएं हैं वो आप कहीं भी रहेंगे, प्रधानमंत्री मोदी उत्तर प्रदेश के बारे में जरूर कहेंगे कि वहां पे बिल्कुल उसी तरीके से लागू किया गया है।
बिल्कुल। अब मोदी योगी के अलावा जनता की बात करें तो आज जो हुजूम नजर आया, अभी तो ये शुरुआत है, आने वाले वक्त में मोगी, मोदी योगी से लेकर तमाम बड़े बड़े नेता यूपी के अलग-अलग जगहों पर जाके चुनावी संबोधन करेंगे। जनता का प्यार साफ नजर आ रहा है अभी शुरुआती टाइम में।
देखिए, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, और मैं तो एक स्टेप आगे जान जाता हूं, इस बात को मैं मानता हूं अच्छी तरीके से कि आज़ाद भारत में प्रधानमंत्री मोदी जैसा पॉपुलर लीडर कोई नहीं, आसपास भी नहीं, कोई कंपटीशन नहीं है इसमें। ये हारी हुई बाजी को जितवाने का मादा रखते हैं, इस तरह की इनकी फैन फॉलोइंग है। और जिस हिसाब से ये जहां जाते हैं, ये तो अभी चुनाव का तो वो शुरू हुआ नहीं। मैं एक बात बताना भूल गया,
जी।
आज प्रधानमंत्री मोदी बहुत दिनों के बाद उनकी दाढ़ी जो है वो
जी।
ट्रिम की हुई थी, तो वो अपने पुराने फॉर्म में जो है वो लौट रहे हैं।
नजर आया।
तो इलेक्शन के पहले जो है उनका फॉर्म भी लौट रहा है, और जिस अंदाज से उन्होंने भाषण दिया, क्राउड पुलर तो ये है प्रधानमंत्री।
बिल्कुल।
क्राउड हम लोग जब बिहार में हम लोग जब इलेक्शन कवर करने के लिए गए थे तो वहाँ स्थिति बिल्कुल ही बीजेपी और एनडीए गठबंधन के लिए ख़राब थी। लोग नीतीश कुमार को लाइक नहीं कर रहे थे। भाजपा की वजह से नीतीश कुमार की सरकार वहां पे बन गई, वो मुख्यमंत्री फिर से बन गए। लोग नीतीश कुमार को बिल्कुल रिजेक्ट करने के मूड में थे और आखिर आखिर तक ऐसा लग रहा था कि ये लोग हार जाएंगे और तेजस्वी यादव इन लोगों को हरा देगा।
जी।
लेकिन इसको कह सकते हैं कि वो कारपेट बॉम्बिंग की तरह प्रधानमंत्री मोदी का वो रैलियां जब शुरू हुई, पूरा का पूरा चुनाव का परिदृश्य बदल गया। तो वो उस तरह के शख्स हैं और इसलिए ये जो पब्लिक के साथ जो उनका रेजोनेंस है, जो उनका लगाव है, वो काबिल तारीफ है।
सर, जाते जाते एक छोटा सा जवाब भी आपसे चाहूंगी। आज एक मुलाकात हुई है, बड़ा अहम मुलाकात वो नजर आया, Akhilesh yadav और राजभर की ये मुलाकात हुई है और ट्वीट करके बताया गया कि दोनों साथ आ गए हैं।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल जाना ही चाहिए। इस तरह की समाजवादी पार्टी ने पहले ही घोषणा कर दिया कि भाई छोटी-छोटी पार्टियों के साथ वो हाथ मिलाएंगे।
जी।
तो ये खबर जो है वो समाजवादी पार्टी के लिए अच्छा है कि उनको एक मिल गया है। कुछ दिनों तक ये चल रहा था कि भाई बीजेपी के साथ कुछ बातचीत चल रही है, ये चल रहा है, वो चल रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी उस मूड में नहीं है कि वो इस तरह की छोटी-छोटी पार्टियों से ब्लैकमेल हो जाए, और शायद उन्हें ज़रूरत भी नहीं है कि ऑलरेडी उन्होंने जो उनके बेसिकली ये सब कास्ट लीडर्स हैं कि उस कास्ट के लोगों को मंत्री बना दिया गया, वो सारा चीज़ जो है वो कैलकुलेट कर लेते हैं और इसलिए उनके पास कोई रास्ता नहीं था, तो वो समाजवादी पार्टी के साथ राजभर साहब चले गए।
और शायद उन्हें जरूरत भी नहीं है।
कुछ दिन पहले स्टिंग ऑपरेशन भी हुआ था, उसमें भी बेचारे फंस गए थे। तो खैर ये हिंदुस्तान की राजनीति का अपना चरित्र है। एक बात और हुई इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से, इस गठबंधन से, कि एक ओवैसी साहब की जो पार्टी है उनका एक पोटेंशियल एलाई जो है वो दुश्मन के खेमे में चला गया। बात चल रही थी राजभर से ओवैसी की मीटिंग हो रही थी कि भाई दोनों मिल करके वो चुनाव लड़ेंगे इस तरह की, तो समाजवादी पार्टी में जाने का मतलब ये इधर हो गया। लेकिन अभी कुछ जानकारियां हैं कि जो गठबंधन का जो खेल है ये बड़ा इंटरेस्टिंग होने जा रहा है कुछ दिनों के बाद।
जी।
कुछ ऐसे ऐसे मूव्स होंगे कि जिससे यूपी की राजनीति में बहुत बड़ा, जिसको कह सकते हैं, उलटफेर होने वाला है। तो उसका इंतज़ार हम सबको है, आपको भी होना चाहिए।
चलिए, शुक्रिया सर जानकारी देने के लिए।
धन्यवाद।
तो चुनाव नजदीक है, बीजेपी एक्शन में है और विपक्षी पार्टियां जी जान लगाकर बीजेपी को टक्कर देने में जुटी है। मुलाकात वाद विवाद का भी दौर जारी है और इसी बीच आज एक अहम मुलाकात Akhilesh yadav और om prakash rajbhar की भी हुई। यूपी चुनाव से पहले काफी लंबे समय से बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोलने वाले सुबसपा अध्यक्ष om prakash rajbhar अब समाजवादी पार्टी के साथ आ गए हैं। पर यह साथ कितने लंबे वक्त का है और इस साथ का असर यूपी चुनाव पर कितना पड़ेगा, ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। चुनाव से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए देखते रहिए यूपी का दंगल और उत्तर प्रदेश से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए Capital TV का ही channel capital TV Uttar Pradesh को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।